अड्डा यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे latent view analytics इस कंपनी के बारे में। यहाँ पर बहुत से बड़े अपडेट आए हैं, वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। एंड दोस्तों, आज हमें 10 परसेंट के करीब की जो बड़ी तेज़ी देखने को मिली है latent view analytics के अंदर, उसके पीछे कौन से ऐसे रीज़न हमें एक्टिवली वर्क करते हुए देखने को मिल रहे हैं, उसकी भी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। ज़रूर आपके पास यहाँ पर शेयर्स है या आप यहाँ पर इंटरेस्टेड हो तो आपकी नज़रें कंपनी पर रहनी चाहिए। तो क्या-क्या कंपनी के पास यहाँ पर स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस है और क्यों ये कंपनी लिस्टिंग के बाद में भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस और कर कर नहीं दिखा पाई, उसके बारे में भी यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। वीडियो को पूरा देखना, जिससे आपको यहाँ पर डिसीजन लेने में काफ़ी इजी होगा। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि latent view analytics limited का जो शेयर है 400 यहाँ पर पचास रुपये के करीब राउंड फिगरली ट्रेड कर रहा है और आज इस स्टॉक ने गजब की इम्प्रूवमेंट यहाँ पर दिखाई और ऐसे वैसे ने दोस्तों काफ़ी अच्छे रिटर्न एक दिन में ही कमा कर दे दिए। अभी बहुत से लोगों को 9-10 परसेंट बहुत छोटा लगेगा परसेंटेज, बट जितना बड़ा कैपिटल इन्वेस्टेड होता है तो उस हिसाब से 9-10 परसेंट भी बहुत बड़ा फिगर बन जाता है। तो अभी यहाँ पर देखिए इस कंपनी के हम जैसे पिछले छः महीने के भी रिटर्न्स को ट्रैक करें तो 38 परसेंट का रिटर्न सॉलिड यहाँ पर इसने दिया है। और आप जैसे एक साल के भी रिटर्न को देखेंगे तो 20 परसेंट के करीब इसने यहाँ पर रिटर्न कमा कर दिए। बट दोस्तों जो लिस्टिंग हुई है यहाँ पर latent view analytics company की, तब से कोई खास और शानदार रिटर्न नहीं जनरेट हुए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग ये शेयर latent view analytics का सात सौ रुपये पर दोस्तों लिस्ट हुआ था। लगभग यहाँ पर मैं राउंड फिगरली बता रहा हूँ, तो सात सौ रुपये से लिस्ट होने के बाद में ये स्टॉक देखिए गिरकर बहुत ही ज़्यादा करेक्शन में आ गया और 330 या 300 रुपये के करीब ट्रेड करने लगा। इतनी बड़ी गिरावट के पीछे वजह क्या है मैं आपको वो बताता हूँ। और उसी के साथ में आपको दोस्तों इस कंपनी के अंदर इम्प्रूवमेंट कब देखने को मिल सकती है वो भी डिटेल्स देखने के बाद समझ में आ जाएगा। इसलिए तो कह रहा हूँ कि वीडियो को पूरा देखिए जिससे आप अपने डिसीजन को अच्छे से समझ पाए। देखिए अब जैसे कि हमने पूरे जितने भी दिग्गज IT industries देखे उनके अंदर का करेक्शन स्टार्ट कब हुआ दोस्तों, जब से मार्केट के अंदर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी हुई और मैं कह सकता हूँ कि जो यहाँ पर यहाँ पर रिसेशन से रिलेटेड या यहाँ पर हमने ये भी देखा कि बहुत से अलग अलग इशू क्रिएट होते हुए देखने को मिले, तो उस वजह से बहुत से जो यहाँ पर इंटरनेशनल लेवल पर बिजनेस से डिपेंड जिनके थे वो यहाँ पर कंपनीज के मार्जिन प्रेशराइज देखने को मिले, प्रॉफिट कम आने लगे, तो उनके अंदर करेक्शन देखने को मिला। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको मैं अभी बता देता हूँ कि ये latent view analytics के अंदर भी क्यों देखने को मिल रहा है। तो आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं latent view analytics इस कंपनी का दोस्तों रेवेन्यू यूएसए से ही 94% आता है, यानी कि ये कंपनी अगर सौ रुपये कमा रही है ना, उसमें से 94 रुपीज़ वो दोस्तों यहाँ पर यूएसए से कमाती है। और आपको ये अंदाज़ा आना ही चाहिए कि ये जो यहाँ पर कंट्रीज़ है अलग-अलग इंटरनेशनल लेवल पर, उनके अंदर हमें प्रेशर तो दिखाई दे ही रहा है और हम जानते भी हैं इनके क्लाइंट अदर कंट्रीज़ के सबसे ज़्यादा है और इंडिया से इस कंपनी को latent view analytics को सिर्फ तीन परसेंट का रेवेन्यू आता है दोस्तों। तो इसके मेजर कस्टमर्स जो है पाँच, उनसे ही इसको साठ परसेंट रेवेन्यू आता है। यानी एक बड़ी बात समझ लीजिए, ये पांच जो कस्टमर है इसमें से किसी का भी बिजनेस डगमगाया या उनके बिजनेसेस उतने अच्छे रन नहीं हो रहे हैं तो क्या होगा, उसका इम्पैक्ट सीधा सीधा आपको यहाँ पर latent view analytics पर भी देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से डिटेल से अब नेक्स्ट लेवल पर अगर यहाँ पर हम इंटरनेशनल ऑपरेशंस की बात करें तो इस कंपनी के आपको यूएसए, नीदरलैंड, जर्मनी, यूके, सिंगापुर ऐसे सभी देशों में बिजनेस एंड मार्केट के जो भी क्लाइंट है वो देखने को मिलेंगे। और आप यहाँ पर इनके क्लाइंट लिस्ट में देखेंगे तो साठ से भी ज़्यादा यहाँ पर आपको फॉर्चून 500 कंपनीज देखने को मिलेंगे। बोले तो कंपनी के पास जो क्लाइंट है ना वो कोई ऐसे छोटे-मोटे कंपनीज नहीं है, ये एक बड़ी बात है। और उसी के साथ आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि technology companies, retail, finance services, industrial, health care, some of its partners are Google Cloud और भी यहाँ पर दोस्तों दूसरे ऐसे कंपनीज इनके क्लाइंट हैं। तो latent view analytics के पास क्लाइंट अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, बट मार्केट प्रेशराइज है ना, तो उसका तो इम्पैक्ट हमें देखने को मिलेगा ही। और मैं आपको ये भी बताता हूँ कि ये कंपनी जो इन्वेस्टमेंट कर रही है अपने ऊपर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी किसी को क्या है, सिर्फ पता क्या है शेयर गिर रहा है, बाकी कुछ भी पता नहीं क्यों गिर रहा है, क्या चल रहा है, वो कुछ भी मालूम नहीं, तो देखना तो पड़ेगा। और कंपनी के अंदर के एक्टिविटीज़ को भी अंडरस्टैंडिंग कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं latent view analytics company ने the company has increase its investment two thousand two hundred fifty percent to rupees five hundred crore in financial year two thousand twenty three.
यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2000 जो यहाँ पर इसने फाइनेंशियल 2022 के अंदर ईयर में 200 करोड़ का यहाँ पर एक्सपेंडिचर या यहाँ पर हम कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट किया था, उसको बढ़ाकर 500 करोड़ कर दिया, यानी कि 250 परसेंट इम्प्रूवमेंट कर कर दिखाई है इस बार। तो अच्छा खासा वेटेज दे रही है कंपनी अपने बिजनेस को और उसी तरीके से आगे भी बढ़ रही है। और दोस्तों अभी मैं आपको इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में कुछ नंबर बताता हूँ। अगर आप यहाँ पर इसके सितंबर और जून के सेल्स को देखेंगे, 69 करोड़ से सेल्स बढ़कर सिक्स, अ, 72 करोड़ हो चुका है, यानी कि बहुत बड़ा कोई बदलाव नहीं है। और नेट प्रॉफिट भी देखिए बहुत ही फ्लैट क्वार्टरली बेसिस पर 26 करोड़ रुपए के यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट के नंबर देखने को मिलेंगे जून में, अ, जो 2023 के थे और सितंबर 2023 की ये क्वार्टरली रिजल्ट है। तो फ्लैट परफॉर्मेंस है, इंप्रूवमेंट के नाम पर कुछ भी नहीं। तो दोस्तों स्टॉक के अंदर भी रिएक्शन आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। और आप यहाँ पर ईयरली देखेंगे तो कंपनी हो सके उतना अपने आप को मेंटेन और आगे बढ़ाते हुए आपको देखने को मिलेगी प्रॉफिट के मामले में। तो अभी यहाँ पर इन्वेस्टर से रिलेटेड डिटेल्स देखें तो बड़े निवेशक के क्या एक्टिविटी चल रहे हैं। तो अभी यहाँ पर अगर प्रमोटर के डिटेल्स में आप देखेंगे तो आपको प्रमोटर की होल्डिंग में कोई बड़ा बदलाव या कोई भी यहाँ पर चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब दोस्तों हम एफ I S की बात करें तो एफ I S ने धीरे धीरे माल उठाया है, 1.66 से फिर 1.83, फिर अभी 2.57 सितंबर 2023 में स्टेक किया गया। और डी I S का देखेंगे तो उनके पास 1.5% का स्टेक है और पब्लिक के पास है 30%। तो अच्छा खासा स्टेक बड़े निवेशक होल्ड कर रहे हैं और रिटेल इन्वेस्टर आल्सो। और जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया कि जो कंपनी के अगर आप इस क्वार्टर के रिजल्ट में देखेंगे तो बिजनेस के जो क्लाइंट है उनसे कंपनी का इनकम या रेवेन्यू दोस्तों कम नहीं हुआ। इसका मतलब बिजनेसेस चल रहे हैं, बिजनेस के क्लाइंट का सपोर्ट इनको है बिल्कुल, बट क्या बात हो गई है तो इनके मार्जिन, नेट प्रॉफिट मार्जिन ही नहीं है दोस्तों, 22% डाउन है। तो कंपनी को बची कुछ नहीं रहा है तो वो कंपनी के अंदर तेज़ी कहाँ से आएगी, ये एक बड़ी बात है। और आप बोलेंगे सर आज जो इतनी शानदार तेज़ी आई, तो दोस्तों वॉल्यूम इसके अंदर खरीदारी हुई है इसी वजह से आप ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। और ये कंपनी latent व्यू एनालिटिक ये डेट फ्री कंपनी है, इसके ऊपर एक पैसे का कर्जा नहीं है और मैं वो आपको बता देता हूँ। देखिए ये है लॉन्ग टर्म की बोरिंग, एक रुपए की नहीं है। और ये है दोस्तों शॉर्ट टर्म की बोरिंग, एक रुपए की नहीं है। और जैसे मैं आपको कंपनी के पास का कैश भी बताता हूँ कि latent view analytics इस कंपनी के पास कैश कितना है। तो दोस्तों कैश की बात करें तो कंपनी के पास से देखिए 363 करोड़ का कैश पड़ा हुआ है। तो बहुत अच्छा कैश है कंपनी के पास, इसलिए आप सभी को यहाँ पर ऐसे कंपनी पर नज़रें रखनी चाहिए। और जो मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ वो भी आपको आज बताता हूँ कि वॉल्यूम किस तरीके से आया है। और ये आपको लगता होगा कि कोई कंपनी में अनाउंसमेंट वगैरह हुआ हो सर ऐसा, तो बिल्कुल नहीं, मैंने अपडेट चेक कर लिए हैं, कोई अनाउंसमेंट बड़ा कंपनी में देखने को नहीं मिला है। और जो मैं आपको बताना चाहता था कि वॉल्यूम के मामले में जो आज हमें ज़बरदस्त एक्टिविटीज़ देखने को मिले, थोड़ा उससे पहले मैं ये बताता हूँ कि अनाउंसमेंट क्या हुए हैं। तो बड़े अनाउंसमेंट के तौर पर अगर आप देखेंगे तो 27 अक्टूबर के बाद में आपको कोई भी अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिलेगा। ये बोर्ड मीटिंग के भी डिटेल्स में देखेंगे तो कोई भी यहाँ पर अनाउंसमेंट या यहाँ पर आपको दूसरे एक्टिविटीज़ देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से कंपनी के अंदर की डिटेल्स है। और जो मैं आपको आज बताना चाहता था कि देखिए जो वॉल्यूम है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ गया है। यूँ तो कोई ज़्यादा क्वांटिटीज़ नहीं थे या ट्रांजैक्शन नहीं थे, बट आज बढ़िया तरीके से इसके अंदर हमें माल उठाया हुआ देखने को मिल रहा है। तो I hope आप latent view analytics के बारे में समझ गए कि आज क्या हुआ है, तेज़ी क्यों थी और कंपनी के हालात कैसे हैं और आपको किस तरीके से इस कंपनी के अंदर यहाँ पर सोचना चाहिए। Thank you so much.